एपिसोड की शुरुआत सीरीज के लीडिंग कैरेक्टर राइली से होती है, जो नशे की हालत में एक लड़की को अपनी गाड़ी से टक्कर मार देता है। और अब हम देखते हैं कि राइली के सामने वही लड़की घायल सड़क पर पड़ी है जिसे डॉक्टर CPR दे रहे हैं, पर वो राइली के सामने ही अपना दम तोड़ देती है। अब हम राइली को कोर्ट में देखते हैं जहां जज उसे 4 साल की सजा सुनाते हैं, पर इतना कम नहीं था कि राइली को अब जेल में हर रात सोते समय उस लड़की के डरावने सपने आने लगते हैं। जिसके बाद हमें 4 साल का सीन दिखाया जाता है, जहां हम एक छोटा क्रॉकेट नाम का एक आइलैंड देखते हैं, जहां हम राइली के परिवार को भी देखते हैं, जिसमें उसकी मां एनी, उसका छोटा भाई वॉरेन और उसके पिता एड रहते हैं। और वॉरेन अपने दो दोस्त एली और हुकर के साथ पास ही के एक छोटे आइलैंड में अपर जाया करते हैं, जहां वो अपने दोस्तों के साथ चोरी चुप्पे नशा करता है। दरअसल इस आइलैंड पर काफी सारे बिल्लियां होती है और क्रुकेड आइलैंड के लोग मानते हैं कि वहाँ एक मछुआरे का भूत रहता है, इसलिए वहाँ कोई भी नहीं जाता। अब राइली जेल की सजा काटने के बाद वापस क्रोकेट आइलैंड लौट आता है, जहां उसकी मां उसे लेने आती है। फिर रास्ते में उन्हें शेरिफ मिलते हैं जो राइली को शक की नज़र से देख रहे होते हैं, जिनके पास एक जो नाम का नशेड़ा भी रोज आया करता है, जिसे वो हर बार जेल में डालकर सुबह वापस भी छोड़ देते हैं। अब इसके बाद हम एक प्रेग्नेंट लड़की नेम एरिन को देखते हैं, जो अपना चेकअप करवाने के लिए रोज डॉक्टर सैरा के पास आया करती है। और वहीं डॉक्टर सैरा की मां मिल्ड्रेड को डेमेंशिया यानी कि पागलपन की बीमारी है, इसलिए वो अपने माँ को लेकर बहुत परेशान रहती है। उसी दौरान एरिन और डॉक्टर सैरा राइली को आते हुए देखते हैं और अब हमें पता चलता है कि एरिन और राइली एक दूसरे को पहले पसंद किया करते थे। अब घर पहुंचने पर राइली की माँ उसे बताती है कि 3 साल पहले यहाँ पर ऑयल लीकेज हो गया था, जिसके कारण से यहाँ के लोगों का एकमात्र बिजनेस मछली पकड़ना पूरी तरह से खत्म हो गया, जिसके कारण ही ज़्यादातर लोग ये जगह छोड़कर चले गए और अभी भी लोग जा रहे हैं। अब इसके बाद क्रुकेड आइलैंड के लोग एक जगह इकट्ठा हो जाते हैं, जहां शेरिफ और आइलैंड के मेयर उन्हें आने वाले तूफान के बारे में आगाह करते हैं। मेयर बताते हैं कि मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार कल शाम को एक भयंकर तूफान आने वाला है, इसलिए हम सबको इससे बचने का इंतजाम करना होगा और अगर स्थिति बस से बाहर हुई तो सब लोग चर्च में पनाह लेंगे। और इस पर चर्च की देखभाल करने वाली मिसिस कीन शेरिफ को बार बार पर ताना मारती है, क्योंकि शेरिफ आइलैंड का एकमात्र मुस्लिम है और मिसिस कीन दूसरे धर्म के लोगों को पसंद नहीं करती। अब अगली सुबह सब लोग प्रार्थना के लिए चर्च जाते हैं, जहां चर्च के पुराने फादर मोनसिग्नर काफी बीमार है, जो अपने इलाज के लिए शहर गए हैं, इसलिए वो अपने बदले एक जान पहचान के नए फादर पॉल को चर्च भेज देते हैं, जहां मेयर को उनकी पत्नी डॉली और बेटी लीजा के साथ भी देखते हैं, जो बेचारी चल नहीं सकती। अब प्रार्थना खत्म होने के बाद मिसिस कीन फादर से सवाल करती है कि आपने ये सोने के रंग का ड्रेस क्यों पहना है, क्योंकि ये तो किसी खास दिन पर पहनी जाती है और आज ऐसा कोई खास दिन नहीं है। जिस पर फादर जवाब देते कि मेरे कपड़े मिल नहीं रहे थे, इसलिए मैंने आज के लिए ये पहन लिया।
अब हम शाम का समय देखते हैं जहां क्रॉकेट आइलैंड पर तेज हवाएं के साथ साथ मूसलाधार बारिश शुरू हो जाती है, जो रायली अपने घर की खिड़की से देख रहा होता है। और तभी वो नोटिस करता है कि समुद्र के किनारे फादर मॉन्सिगेर खड़े हैं, इसलिए वो तुरंत अपने घर वालों को इसके बारे में बताता है, पर उन्हें बाहर कोई भी दिखाई नहीं देता। लेकिन रायली के घर से बाहर निकलने पर वो उसे दिखाई देते हैं, जिन्हें वो तुरंत पुकारता भी है, पर वो उसकी पुकार को अनसुना करके भाग जाते हैं और फिर देखते ही देखते वो गायब हो जाते हैं, जो देखकर वो हैरान हो जाता है। अब अगली सुबह हम देखते हैं कि तूफान के कारण बाहर सब कुछ अस्त व्यस्त हो गया है, इसलिए रायली और उसका परिवार सब ठीक करने में लग जाते हैं। पर तभी रायली नोटिस करता है कि समुंदर की ओर बहुत सारे पक्षी इकट्ठा होकर अजीब तरह से शोर कर रहे हैं और जब वो और उसका परिवार वहां जाते हैं तो वो देखते हैं कि समुंदर के किनारे बहुत सारी बिल्लियां मरी हुई है, जो देखकर सभी डर जाते हैं। और इसी के साथ ये पहला एपिसोड यहीं समाप्त हो जाता है। अब एपिसोड 2 की शुरुआत में हम देखते हैं कि शेरिफ बिल्लियों की जांच में लग गए हैं, जिससे उन्हें पता चलता है कि सभी बिल्लियों की गर्दन पर चोट का निशान है और उस निशान के अंदर कुछ कीड़े पनप रहे हैं। मेयर के पूछने पर शेरिफ बताते हैं कि इन्हें जरूर पहले मारकर और फिर समुद्र में फेंक दिया गया, क्योंकि समुद्र में और कहीं पर भी खून नहीं मिला। जो जाने पर मेयर को लगता है कि शायद ये प्रकृति का घटना है, क्योंकि 2002 में भी यहाँ ऐसा ही हुआ था जब आसमान से बहुत सारे मरे हुए पक्षी बरसने लगे थे। और शेरिफ का मानना होता है कि ये कोई महामारी भी हो सकती है, इसलिए हम खतरा मोल नहीं ले सकते, इसीलिए हमें इन बिल्लियों को जल्द से जल्द जलाना होगा, जिस बात पर सभी सहमत होते हैं। अब अगली सीन में हम फादर पॉल को डॉक्टर सेरा के घर देखते हैं, जो बताते हैं कि मुझे फादर मॉन्सिगर ने कहा था कि आपकी माँ को रोज घर जाकर बाइबल सुनाओ, जिस पर डॉक्टर सेरा हाँ में कंफर्म करती है, क्योंकि उसकी माँ बहुत धार्मिक है और फादर मॉन्सिगर उन्हें बहुत अच्छे से जानते हैं। अब आगे हम देखते हैं कि रायली की माँ ऊन से कपड़े बना रही है और तभी उन्हें अचानक से सुई चुभ जाती है। उन्हें दरअसल चश्मे के बिना साफ नहीं दिखाई देता, पर इस बार उन्हें चश्मे में अपना घाव धुंधला नजर आता है, इसलिए अब वो अपना चश्मा उतार देती है। और अब वो नोटिस करती है कि उन्हें चश्मे के बिना ही घाव बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है, जो देखकर वो दंग रह जाती है। वहीं जब रात में वॉरेन के दोस्त ऊकर सिगरेट पीने के लिए घर के बाहर आता है तो उसे महसूस होता है कि उसके ऊपर से कोई बहुत बड़ा पक्षी उड़कर गया, जो देखकर डर के मारे वहां से भाग जाता है। फिर अगली सुबह सब लोग तैयार होकर चर्च जाते हैं, जो बहुत खुश होते हैं क्योंकि आज ईस्टर त्योहार है। चर्च में फादर सबको संबोधित करते हुए कहते हैं कि आज मैं आपको सैल्म्स के बारे में बताऊंगा, जो वो गीत है जो लोगों ने ईश्वर यीशु के पुनर्जीवित होने पर गाए थे।
जो गीत हमें बताते हैं कि चाहे कितनी भी मुश्किल क्यों ना आ जाए, इंसान को अपना भरोसा ईश्वर पर हमेशा रखना चाहिए। वो आगे ये भी शेयर करते हैं कि टैंक से जो ऑयल लीकेज हुआ था उसने इस जगह को बर्बाद कर दिया, पर हमें इसके चलते हार नहीं मानना चाहिए। हम सबको ईश्वर पर भरोसा रखना है क्योंकि ईश्वर ने ये सब किसी मकसद से किया है और वही ये सब ठीक भी करेंगे। अब प्रार्थना के बाद फंक्शन के दौरान मेयर की पत्नी डॉली जो की ओर इशारा करते हुए टॉन्ट मारती है कि ये भी यहाँ आ गया, इसलिए अब मेयर फंक्शन के ऑर्गेनाइजर पर बरसते हैं कि उसने जो को यहाँ क्यों बुलाया। इससे हमें यहाँ पता चलता है कि जो ने एक दिन नशे की हालत में लीजा के ऊपर अनजाने में गाड़ी चढ़ा दी थी, जिस वजह से वो पैरालाइज हो गई। इसी वजह से लीजा के माता पिता जो से नफरत करते हैं। पर तभी हम देखते हैं कि जो जोर जोर से रोने लगा है क्योंकि उसका कुत्ता मरा मिलता है। वो इल्जाम लगाता है कि उसके कुत्ते को किसी ने खाने में जहर दिया है क्योंकि यहाँ के लोग उससे नफरत करते हैं, जिसका एक्चुअल में इशारा मेयर की तरफ होता है। अब इसकी तह तक जाने के लिए अगली सुबह शेरिफ चर्च के स्टोर रूम में जाते हैं, जहां उन्हें पता चलता है कि ईस्टर से एक दिन पहले चर्च के स्टोर रूम से मिसेस कीन ने चूहे मारने की दवा लेकर गई थी, जिससे शेरिफ का शक मिसेस कीन पर जाता है क्योंकि मिसेस कीन को उसका कुत्ता जरा भी नहीं पसंद था, क्योंकि वो कुत्ता मिसेस कीन को देखकर हर बार भौंकता रहता था। अब मिसेस कीन से इसके बारे में पूछताछ करने पर वो बताती कि तूफान के बाद बहुत सारे चूहे उसके घर में घुस आए थे, इसलिए वो ये दवाई घर लेकर गई थी और अगर उस दवाई को गलती से उस कुत्ते ने खा भी लिया होगा तो उसमें उसकी कोई गलती नहीं है, जो सब कुछ अनजाने में हुआ है। जिनका टेढ़ा जवाब सुनकर शेरिफ बिना कुछ कहे वहां से चले जाते हैं। अब रात को फादर पॉल राइली को चर्च बुलाते हैं क्योंकि राइली एक नास्तिक है और वो उसे कुछ ज्ञान बांटना चाहते थे। फादर राइली को समझाते कि उसे ईश्वर पर विश्वास रखना चाहिए, पर राइली उल्टा उनसे सवाल करता है कि ईश्वर तब कहाँ थे जब उसने नशे में उस लड़की को मार दिया, तब कहाँ थे जब जो ने लीजा के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी, तब कहाँ थे जब तूफान आया और उसमें हमारा नुकसान हुआ। इस पर फादर समझाते कि ईश्वर हमारी परीक्षा लेते रहते हैं कि हम कठिन समय में भी अपना विश्वास उनमें रखते या नहीं। पर राइली उनकी बातों से सहमत नहीं होता और वहां से चला जाता है। पर उसी रात एरिन को अपने घर की खिड़की से बाहर कोई परछाई दिखाई देती है, जिसे देखकर वो एकदम से डर जाती है। वहीं परछाई डॉक्टर सेरा की माँ को भी दिखाई देती है, जिसे देखकर वो अपने बेटी को तुरंत बुलाती है और कहती है कि मैंने तुम्हारे पिता को देखा। पर डॉक्टर सेरा उन्हें याद दिलाती कि पिताजी 15 साल पहले ही चल बसे। वहीं उसी दौरान हम एक ड्रग डीलर बॉल को देखते हैं जो वॉरेन और उसके दोस्तों को ड्रग्स बेचा करता है। वो दरअसल अपने घर जा रहा होता है कि तभी उसको एक घर से कुछ आवाज सुनाई देती है और अब जब वो अंदर जाकर देखता है तो उसे कोई डरावनी परछाई अंधेरे में कुछ खाती नजर आती है, जिसे देखकर उसके रूह कांप जाते हैं। वो अब बेचारा भागने की कोशिश करता है पर अंत में वो परछाई उसे पकड़ लेती है, जिसके बाद उसकी चीख के साथ ही वो दरवाजा बंद हो जाता है।
अब अगली सुबह सब लोग प्रार्थना के लिए चर्च जाते हैं, जहां फादर राइली के रात के जवाब से दुखी होते हैं, क्योंकि उनके समझाने पर भी राइली को अब भी ईश्वर पर विश्वास नहीं है। फिर प्रार्थना खत्म होने के बाद फादर सभी को आशीर्वाद लेने के लिए आगे आने को कहते हैं, जहां वो सबसे पहले लीजा को आने को कहते हैं। पर ये सुनकर सबको गुस्सा आ जाता है क्योंकि लीजा चल नहीं सकती थी, जो वो जानते हैं। लेकिन तभी हम देखते हैं कि लीजा व्हीलचेयर से खड़ी हो गई है और चलते हुए आगे जाने लगती है, जो चमत्कार देखकर सभी हैरान रह जाते हैं और ईश्वर को याद करने लगते हैं, जो सब राइली भी देखकर दंग रह जाता है। जिसके साथ ही ये एपिसोड यहीं समाप्त हो जाता है। अब अगर आपको इसके आगे के पार्ट देखने हैं तो या तो आपको इसका लिंक कमेंट या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और अगर नहीं तो मैं इसे जल्दी पोस्ट करूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।